Hello Friends, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube Channel पे जिसका नाम है English Lovers. और दोस्तों, अगर आपने अब तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लेना और Subscribe बटन के सामने जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लेना ताकि आपको नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। तो दोस्तों, इस सीरीज ऑफ prepositions में आज हम पढ़ेंगे prepositions of time, और वो prepositions है, एक पेयर प्रीपोजिशन है from........to, वो हम पढ़ेंगे डिटेल में। उसके बाद है until और for एंड since, ये चार prepositions डिटेल में हम देखेंगे कि टाइम के साथ with reference to the time ये prepositions कैसे यूज करते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम देखते हैं ये जो पेयर प्रीपोजिशन है from........to, इसका प्रयोग sentences में कैसे किया जाता है, इसका मीनिंग क्या होता है। जैसा कि हमने कहा कि ये हम prepositions of time पढ़ रहे हैं, with reference to the time ये prepositions use किए जाते हैं। तो इसको हम sentences में देखते हैं, we lived in Canada from 1982 to 1990। तो फ्रॉम क्या इंडिकेट करता है, ये समय इंडिकेट करता है, द बिगिनिंग टाइम इंडिकेट करता है, कहां से वो एक्टिविटी शुरू हुई। और टू क्या इंडिकेट करता है, वो एक्टिविटी कहां खत्म हुई, वो एक्टिविटी कहां पूरी हुई। तो फ्रॉम ये beginning of the time indicate करता है और टू ये end of the time indicate करता है। तो यहां ये सेंटेंस का मीनिंग क्या हुआ, हम कनाडा में रहे। ये जो सेंटेंस है ये सिंपल पास्ट टेंस इंडिकेट करता है, क्योंकि यहां जो लिव वर्ब है वो सिंपल पास्ट में। हम कनाडा में रहे कहां से कहां तक, 1982 से 1990 तक। ओके, तो ये फ्रॉम से हम बिगिनिंग टाइम इंडिकेट करेंगे, टू से हम एंड टाइम इंडिकेट करेंगे। Okay, so another sentence, I work from Monday to Friday. Okay, तो मैं मंडे से फ्राइडे तक काम करता हूं, मैं मंडे से फ्राइडे तक काम करता हूं, सैटरडे और संडे मुझे छुट्टी होती है। तो from indicates beginning time, period of time, here to indicates end period of time. So that is from to, कहां से कहां तक। ओके, कहां से फ्रॉम, कहां तक टू। और एक पेयर ऑफ प्रीपोजिशन है, जैसे कि from........to है वैसे ही फ्रॉम until है, ये सेम है। आप from........to के जगह फ्रॉम until का भी प्रयोग कर सकते हैं। फ्रॉम कहां से और until कहां तक, जैसे कि टू कहां तक टाइम इंडिकेट करता है, the end point of time indicate करता है, वैसे ही until the end point of time indicate करता है। ये सेंटेंस देखो, we lived in Canada from 1982 until 1990। हम कनाडा में रहे कहां से, 1982 से। Okay, nine, from that year that is 1982 को हमने रहना शुरू किया और कहां तक रहे, 1990 तक रहे। ओके, कहां से कहां तक, until सेम है टू के जैसा, from........to यूज करो या फिर फ्रॉम until यूज करो, one and the same. Until preposition जैसे फ्रॉम के साथ पेयर में आता है वैसे until प्रीपोजिशन सिंगल भी आ सकता है। जैसे कि ये देखो, until plus the end of a period. तो until जब सिंगल preposition आता है तो उसके बाद जो वर्ड आता है या फ्रेज आती है वो क्या इंडिकेट करती है, वो end of a period indicate करती है। कैसे सेंटेंस देखो, तो हम कहते हैं until फ्राइडे, तो फ्राइडे तक, okay, Friday that is end of a period, उसके बाद नहीं, फ्राइडे तक। या फिर जैसे कि until December, okay, until December, so December तक, दिसंबर के बाद नहीं। या फिर until थ्री ओ क्लॉक, तीन बजे तक, तीन बजे के बाद नहीं। So three o'clock indicates the end of a period. और until I come back, जब तक मैं वापस नहीं आता तब तक, उसके बाद नहीं। कैसे सेंटेंस देखो, they are going away tomorrow, वो कल बाहर जा रहे हैं। They will be away until Friday, वो कब तक बाहर ठहरेंगे, वो फ्राइडे तक बाहर ठहरेंगे, फ्राइडे तक, फ्राइडे के बाद नहीं। Until plus the end of a period. और wait here until I come back, यही खड़े रहो, ओके, यही खड़े रहो जब तक मैं वापस नहीं आता। तो यहां until, उसके बाद जो आई कम बैक, वो समय तक, जब तक मैं वापस नहीं आता, okay, until I come back, until plus the end of a period. अभी ए, और एक preposition है जिसको till, T I double L, till ऐसा कहते हैं, और वो सेम है, सिनोनिमस है या फिर सेम है, यूं कहो until के जैसा ही है, या फिर until के बदले टिल यूज करो तो meaning one and the same है। Don't get confused, many times we get confuse. बहुत बार हमें कंफ्यूजन होता है कि टिल और until में क्या डिफरेंस है, तो डिफरेंस ऐसा कुछ नहीं है, टिल और until सेम ही है। तो सेंटेंस देखो, यही same sentence, wait here until I come back, until को आप रिप्लेस करो, टिल को रखो, wait here till I come back, meaning one and the same, till plus the end of a period. एक कंपैरिजन है, वो कंपैरिजन हम देखते हैं। Until हमने देखा कि until plus end of the period कहां तक, ओके, उसके बाद नहीं। तो दो सेंटेंस है, दो सेंटेंस से हम समझते हैं कि until का मीनिंग क्या होता है, और दूसरा एक preposition लिया है कंपैरिजन के लिए, वो है ऑन। ओके, ऑन हमने देखा है, लेकिन यहां कंपैरिजन में देखते हैं। पहला है, एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से पूछता है how long will you be away, okay, आप कहां तक बाहर रुकोगे, बाहर ठहरोगे, how long कहां तक, ओके, कितने देर तक, कितने दिन तक, in that way how long. So period, वो जो व्यक्ति पूछ रहा है वो क्या एक्सपेक्ट कर रहा है कि पीरियड ऑफ टाइम, तो until मंडे, मंडे तक, मंडे तक, मंडे के बाद नहीं, मंडे तक मैं बाहर रुकूंगा। अभी देखो, अगर आप थोड़ा सा अलग क्वेश्चन वो व्यक्ति को पूछोगे, when are you coming back, now you want exact day, कब वो रिटर्न, अ, आएगा, तो when are you coming back, तो वो कहेगा ऑन मंडे। तो जब वो कहेगा on Monday, exactly on that day, सो डिफरेंस है until और ऑन में। अभी जो हम प्रेपोजिशन देखने जा रहे हैं वो है since. Since कब यूज करते हैं? Since plus a time in the past to now, a time in the past to now. तो since के आगे एग्जैक्ट पॉइंट ऑफ टाइम होता है और उसका मीनिंग क्या होता है? उसका मीनिंग ये होता है कि जो घटना है वो घटना पास्ट में, पास्ट में a time in the past कहीं तो शुरू हुई और वो अब तक शुरू है। तो ये मीनिंग since का होता है। Since के आगे exact point of time use करते हैं, जैसे कि since Monday, Monday is exact point of time. Since 1980, 1980 is also exact point of time. Since 230, 230 is also exact point of time. Since I arrived, I arrived, so from that moment, that is since. So since indicates exact point of time. बहुत important, very very important. Since कहां यूज होता है? Since प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में यूज होता है और since present perfect continuous tense में भी यूज होता है। तो since दो टेंसेस में यूज होता है, एक है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस और दूसरा है present perfect continuous tense. Okay, sentence देखते हैं तब समझ में आएगा कि एग्जैक्टली since का मतलब क्या होता है। Amit is in hospital, he has been in hospital since Monday. क्या मीनिंग है, ध्यान से समझो। Amit is in hospital, Amit hospital में है। Amit is in, this is present tense. अभी एट प्रेजेंट अमित कहां है? हॉस्पिटल में है। अभी अगला सेंटेंस देखो, he has been in hospital, वो हॉस्पिटल में है। कब से? Since मंडे, मंडे से, मंडे से वो हॉस्पिटल में है, मतलब अब तक है, आज भी है, अब तक, इस मोमेंट तक वो हॉस्पिटल में है, मंडे से लेकर। तो since मंडे जब हम कहते हैं तो इसका मीनिंग क्या होता है? मंडे से लेकर अब तक, ओके, इस पॉइंट ऑफ टाइम तक। So that is since. Sentence और सेंटेंस देखते हैं। Mister and Mrs Sharma have been married since 1980। Okay, so क्या मीनिंग हुआ इसका? Mister and Mrs Sharma have been married, okay, कहां से? Since 1980 से। ओके, 1980 में उन्होंने शादी की, मिस्टर एंड मिसेस शर्मा ने 1980 में शादी की, तब से वो साथ रह रहे हैं। तो जब आप कहते हो since 1980, इसका मतलब होता है 1980 से लेकर अब तक, आज भी, इस समय भी वो साथ में रह रहे हैं। Okay, that is since 1980। Next sentence is it has been raining since I arrived. Okay, तो बारिश हो रही है, कब से हो रही है? जब से मैं पहुंचा, जब से मैं यहां आया तब से बारिश हो रही। जब मैं यहां आया तब बारिश शुरू हुई और अब तक बारिश शुरू है।
आप देख सकते हो ये जो sentences है इनमें या तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस यूज किया गया है या फिर present perfect continuous tense use किया गया है। जैसे कि ये sentence has been, has been क्या इंडिकेट करता है? प्रेजेंट परफेक्ट इंडिकेट करता है। यहाँ हैव बीन मैरिड ये भी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस इंडिकेट करता है, सिर्फ इसका पैसिव एस्पेक्ट है, पैसिव में सेंटेंस है ऐसा कह सकते हो। ये जो टेंस है हैज बीन रेनिंग, ये है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। एक कंपैरिजन है, वो कंपैरिजन से हम prepositions of time समझने की कोशिश करते हैं। तो ये सेंटेंस है we lived in Canada from 1982 to 1990। हम कनाडा में 1982 से 1990 तक रहे। फ्रॉम इंडिकेट करता है the beginning of the period और टू इंडिकेट करता है the end of the period, हमने ये पढ़ा। ओके, ठीक है। Next sentence, we lived in Canada until 1990। अभी यहां सिर्फ until सिंगल यूज किया गया है, उसके साथ द एंड ऑफ पीरियड। तो कब तक रहे? 1990 तक रहे, ये भी हमने पढ़ा है। ये सेंटेंस देखो, now we are in France. अभी हम कहां हैं? अभी हम फ्रांस में हैं। We came here in 1990। हम फ्रांस में कब आए? 1990 में आए। Okay, we came here, past tense, we came here in 1990। ये सेंटेंस देखो, because we are learning since. We have lived in France since 1990. हम फ्रांस में कब से रह रहे हैं? 1990 से रह रहे हैं। ओके, तो since का मतलब हुआ 1990 से लेकर अब तक, आज भी हम कहाँ हैं? फ्रांस में है। हैव लिव्ड कौन सा टेंस इंडिकेट करता है? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस इंडिकेट करता है। नेक्स्ट जो preposition of time है वो है For. जैसे कि हमने since देखा, since के बाद हम exact point of time use करते हैं, वैसे For के बाद हम पीरियड ऑफ टाइम यूज करते हैं। ओके, For के बाद हम पीरियड ऑफ टाइम यूज करते हैं। जैसे आप देख सकते हो for plus a period of time, since plus exact point of time, for plus a period of time. जैसे कि हम कहते हैं for 3 days. Okay, so 3 days क्या है? 3 डेज एक पीरियड ऑफ टाइम है, 3 दिन। For 10 years, okay, 10 years एक पीरियड ऑफ टाइम है, 10 साल। For 10 मिनट्स, ओके, 10 मिनट एक पीरियड ऑफ टाइम है, ओके, 10 minute. For a long time, okay, बहुत देर, ओके, बहुत देर, तो For अ लॉन्ग टाइम एक पीरियड है, तो for plus a period of time, since plus exact point of time. हम sentences देखते हैं। पहला तो सेंटेंस है Sachin stayed with us for 3 days.
सचिन हमारे यहाँ रुका कितने दिनों के लिए? तीन दिनों के लिए, या फिर यूं कहे कि तीन दिन सचिन हमारे यहाँ रुका, हमारे यहाँ था। So for plus period of time. Next is I am going away for a few weeks. मैं कुछ हफ्ते के लिए बाहर जा रहा हूं। तो for plus a few weeks, a few weeks indicates a period of time. या फिर they have been married for ten years. Okay, for plus ten years, ten years indicates a period of time. दस सालों से वो शादीशुदा है। ओके, for टेन इयर्स। या फिर John has been in hospital for three days. John अस्पताल में है for थ्री डेज, तीन दिनों से, तीन दिनों से जॉन अस्पताल में है। It has been raining for six hours. छह घंटे से बारिश हो रही है। For plus six hours, that is a period of time. छह घंटे से बारिश हो रही है। और एक बात है यहां ध्यान रखने वाली, जैसे कि हमने since का प्रयोग देखा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में करते हैं, वैसे ही for का प्रयोग भी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में किया जाता है। मगर इसके साथ-साथ जो for का प्रयोग है वो दूसरे टेंसेस में भी किया जाता है। तो सबसे पहले तो हम देखते हैं कि for का प्रयोग जो है वो प्रेजेंट परफेक्ट और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में कैसे किया जाता है और उसका मीनिंग क्या होता है। ये तीन सेंटेंस आप देखो, लास्ट के जो तीन सेंटेंस है उसमें जो पहला सेंटेंस है they have been married for ten years. अभी ये जो सेंटेंस है हैव बीन मैरिड, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, उसका पैसिव एस्पेक्ट है। दस सालों से वो शादीशुदा है। अभी यहां मीनिंग क्या होता है, दस सालों से शादीशुदा है मतलब आज भी वो शादीशुदा है, आज भी वो एक दूसरे के साथ है। That is they have been married for ten years. तो क्या हुआ मीनिंग इसका, घटना शुरू हुई पास में, ओके, टेन इयर्स बिफोर वो शुरू हुई और आज भी वो शुरू है। ये मीनिंग कब होता है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में होता है। यहां भी देखो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, John has been in hospital for three days. तीन दिनों से जॉन अस्पताल में है। तो तीन दिन पहले जॉन अस्पताल में भर्ती हो गया, एडमिट हो गया और आज भी वो अस्पताल में है। सो हैज बीन, ये कौन सा टेंस है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। और एक यहां टेंस है वो है present perfect continuous tense. It has been raining for six hours. तो छह घंटे से पहले बारिश शुरू हुई और अब भी बारिश शुरू है, तो has been raining for six hours. The same sentences, ये सेम सेंटेंस आप अगर यहां since लिखोगे तो उसके आगे पीरियड ऑफ टाइम नहीं आएगा, उसके आगे पॉइंट ऑफ टाइम आएगा, वो हमने इससे पहले देखा है।
ये दो सेंटेंस देखो, पहले दो sentence, Sachin stayed with us for three days. यहां स्टेड जो है वो कौन सा टेंस इंडिकेट करता है? सिंपल पास्ट टेंस इंडिकेट करता है, मगर यहां जो मीनिंग है वो घटना हो चुकी है। अभी सचिन हमारे यहां नहीं रहता, वो तीन दिनों के लिए हमारे यहां रुका था। तो डिफरेंस है मीनिंग में, जब आप for plus period of time simple past के साथ यूज करते हो और जब आप for plus period of time present perfect या प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस के साथ यूज कर सकते हो। Next is I am going away for a few weeks. अभी आई एम गोइंग ये जो है ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है, लेकिन ये फ्यूचर टाइम इंडिकेट करता है। I am going away for a few weeks, कुछ दिनों के लिए मैं बाहर जा रहा हूं। ओके, तो यहां जो है फॉर अ फ्यू वीक्स, अभी कुछ हफ्तों के लिए, तो in future period of time ये for plus period of time indicate किया गया। तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, और अगर आप नए हैं मेरे YouTube Channel पे तो चैनल को Subscribe करना मत भूलिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।